हेलो दोस्तों, स्टडी विद कॉन्सेप्ट के इस स्टडी प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है और साथ ही स्वागत है हमारे इस महा-सीरीज में। तो क्लास सेवन्थ है history NCERT की श्रृंखला में आगे बढ़ते हुए आज हम अध्याय छः नगर, व्यापारी और शिल्पजन के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए यहाँ पर आपको कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें कुछ भी एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण फैक्ट नहीं है, ठीक है। बाकी यहाँ जिनका history ऑप्शनल है वो एक बार देख लेंगे क्योंकि लोकेशन पूछ लेता है ये, तो ये देख लेंगे आप कि कहाँ कहाँ पर है, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं प्रशासनिक केंद्र के बारे में। इसको हम लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे ताकि कुछ भी अगर इम्पोर्टेंट हो एग्जाम के दृष्टि से तो उसको हम अंडरलाइन करते हुए साइड में नोट करते हुए चलेंगे। इसमें सिर्फ यहाँ पर एक फैक्ट दिया है, चोल राजाओं की राजधानी कहाँ थी, वो थी तंजावुर, ठीक है। तो पिछले वीडियो में भी हम लोगों ने इसको पढ़ लिया था, एक बार यहाँ भी देख लेते हैं रिवीजन के तौर पर, ठीक है। तो बस इतना ही यहाँ से आपको ध्यान रखना है कि चोल राजाओं की राजधानी कहाँ थी, वो थी तंजावुर। बाकी तंजावुर कहाँ है ये सारी चीज़ें हम लोग पिछले वीडियो में देख चुके हैं। अब यहाँ पर दिया है, वर्ष में बारह महीने बहने वाली कावेरी नदी इस सुंदर नगर के पास बहती है। राजा राजराज चोल द्वारा निर्मित राजेश्वर मंदिर की घाटियाँ बजती हुई सुनाई देती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक फैक्ट ये है, हालांकि पिछले वीडियो में हम लोगों ने देख लिया है बट यहाँ एक बार आ रहा है तो इसको देखते चलते हैं। राजा राजराज चोल द्वारा निर्मित राजेश्वर मंदिर, तो राजेश्वर मंदिर का निर्माण कौन किया था, तो राजराज चोल ने किया था। और इस राजेश्वर मंदिर का निर्माण क्यों करवाया गया था ये भी कॉन्सेप्ट हम अच्छे तरीके से पिछले वाले वीडियो में समझ चुके हैं। लोग नगर के वास्तुकार कुंजर मल्लन राजराज पेरुथच्चन की वास्तुकला की प्रशंसा करते हुए नहीं थकते हैं। तो यहाँ पर अब आपको एक फैक्ट ध्यान में रखनी है कि ये कौन था, ये दे देगा कुंजर मल्लन राजराज पेरुथच्चन क्यों कौन था, तो ये चोलकालीन वास्तुकार था, ठीक है। तो ध्यान रखना ये चोल काल से संबंधित था और ये राजराज के राजराज जो राज जो राजा राजराज थे उनके समकालीन था, ठीक है। तो ये भी ध्यान रखेंगे, एक तो रखेंगे कि ये समकालीन था, समकालीन था, ठीक है, किसके, तो राजराज के, राजराज के। और दूसरा अगर ये नाम देता है तो ये इसका संबंध किससे था, तो ये चोलकालीन, चोलकालीन वास्तुकार था, वास्तुकार था, ठीक है। बस इतना ही आपको ध्यान रखना है यहाँ से। हमें वास्तुकार का नाम इसलिए पता है क्योंकि उसने गर्व से अपने नाम को मंदिर की दीवार पर उत्कीर्ण किया। तो देखिए मतलब इसका नाम इसलिए हमको पता है कि इसने बड़े ही गर्व के साथ अपने नाम को मंदिर की दीवार पर उत्कीर्ण किया था। मंदिर के भीतर एक विशाल शिवलिंग स्थापित है, तो ये ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, यहाँ से ये नाम इम्पोर्टेंट हो सकता है क्योंकि मंदिर के दीवार पर इसका नाम हमें देखने को मिलता है आज भी।
इस मंदिर के अलावा नगर में अनेक राजमहल हैं जिनमें कई मंडप बने हुए हैं। मंडप ये पिछले वीडियो में देख चुके हम लोग कि मंडप में क्या होता था, इससे कई सारे हम लोगों ने क्वेश्चन भी बना लिया है पिछले वाले वीडियो में, ठीक है। राजा लोग इन मंडपों में अपना दरबार लगाते हैं, यहीं से वे अपने अधीनस्थों के लिए आदेश जारी करते हैं। नगर में सैन्य शिविर भी बने हैं, ठीक है। तो ये आ, देखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। नगर उन बाजारों की हलचल से भरा हुआ है जहां अनाज, मसाले, कपड़ों और आभूषणों की बिक्री होती रही। नगर के लिए जल की आपूर्ति कुओं और तालाबों से होती थी, ठीक है। तो ध्यान देंगे यहाँ पर जो नगर में जल की आपूर्ति की जाती थी वो किससे होती थी, तो कुओं और तालाबों से। यहाँ पर नहर नहीं है, ठीक है। तो ध्यान देंगे यहाँ पर नहर नहीं है, नहर नहीं है, यहाँ पर कुआं है और तालाब है। तो आप ऑप्शन में आपको दे देगा कि जो चोलकालीन नगर थे उनमें जल की आपूर्ति नहरों, कुओं और तालाबों से होती थी। तो ध्यान रहे नहरों से नहीं होता था, कुओं और तालाबों से होता था। तंजावुर और उसके निकटवर्ती नगर उरैयूर के सालिय बुनकर मंदिर के उत्सव के लिए झंडे झंडियाँ बनाने का कपड़ा, राजा और अभिजात वर्ग के लिए बढ़िया सूती वस्त्र और जनसाधारण के लिए मोटा सूती वस्त्र सूती वस्त्र तैयार कर रहे थे कर रहे हैं। यहाँ से कुछ दूरी पर स्वामी मलाई में स्थित स्था, स्थापित अथवा मूर्तिकार सॉरी स्थापित है स्थापित अथवा मूर्तिकार उत्तम कांस्य मूर्तियाँ तथा लंबे सुंदर घंटा धातु के दीप बना रहे हैं। तो यहाँ से आपको ध्यान रखना है कि स्थापित कौन होते थे, ये एक शब्दावली है। तो स्थापित होता था आपका मूर्तिकार, स्थापित इसी को कहते थे मूर्तिकार। तो ये फैक्ट आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पूछ लेगा स्थापित का संबंध किससे है, तो ये एक मूर्तिकार होता था। बस इतना आपको यहाँ से ध्यान रखनी है। सॉरी यहाँ मैं बार बार कंफ्यूज जा रही हूँ, स्थापित पढ़ दे रही हूँ। ये है स्थपति, स्थपति, ठीक है, स्थपति है ये। क्या होता था ये, तो ये मूर्तिकार होता था। अब आगे देखते हैं मंदिर नगर और तीर्थ केंद्र। तो तंजावुर एक मंदिर नगर का भी उदाहरण है। मंदिर नगर का मतलब आप लोग यहाँ से ये समझिएगा कि पहले यहाँ पर मंदिर था और धीरे धीरे यहाँ पर क्या हुआ, नगर का विकास हुआ, नगर का विकास हुआ, मंदिरों के आसपास नगर का विकास हुआ, तो इसी को कहते हैं मंदिर नगर, ठीक है। पहले मंदिर था फिर नगरों का विकास हुआ, इसलिए इसको कहते हैं मंदिर नगर। तो जिनका history ऑप्शनल है वो एक बार देख लेंगे। यहाँ पर दे देगा एक मंदिर नगर, ठीक है, ऐसे करके देगा एक मंदिर नगर, तो आपको दर्शाना है ये तंजावुर के बारे में बोल रहा है। तो history ऑप्शनल वाले, history ऑप्शनल ये लिख लेंगे, ध्यान देंगे, ठीक है। इसको लिख लेंगे कॉपी में, लोकेशन को लोकेट करके यहाँ कॉपी में लिख करके इससे संबंधित तीन चार अपना जो भी पॉइंट्स है उसको लिख लेंगे। आगे है मंदिर नगर, नगरीकरण का एक अत्यंत महत्वपूर्ण प्रतिरूप प्रस्तुत करते हैं। नगरीकरण नगरों के विकास की प्रक्रिया है। मंदिर अक्सर समाज और अर्थव्यवस्था दोनों के लिए ही अत्यंत महत्वपूर्ण होते हैं। शासक विभिन्न देवी देवताओं के प्रति अपना भक्ति भाव दर्शाने के लिए मंदिर बनाते हैं। वे मंदिरों को भूमि एवं धन अनुदान में देते थे, जिनकी आय से धार्मिक अनुष्ठान विधि विधान से संपन्न किए जाते थे। तीर्थयात्रियों तथा पुरोहित पंडितों को भोजन कराया जाता था और और पर्वोत्सव मनाए जाते थे। मंदिर के दर्शनार्थी भी दान दक्षिणा दिया करते थे। तो देखिए यहाँ से आपको कुछ भी याद करने की ज़रूरत नहीं है, बस ये आपको ध्यान रखना है। ये खास करके जिनका history ऑप्शनल है वो देंगे ध्यान। लाइन बाय लाइन मैं इसलिए पढ़ रही ताकि आप लोग भी सीख लीजिए कि कैसे पढ़ना है। अब यहाँ पर देखते हैं कांसा, घंटा, धातु और लुप्त मोम तकनीकी। कांसा एक मिश्र धातु होती है जो तांबे और रागे के मेल से बनती है। तो यहाँ पर ध्यान देंगे कांसा किससे मिलकर बना है, तो ये बना है तांबा, तांबा प्लस टीन, और टीन की जगह आपको दे सकता है रांग, रांगा, रांगा, ठीक है। तो ध्यान देंगे। घंटा धातु में रांगे का अनुपात किसी भी अन्य किस्म के कांसे से अधिक होता है। यह घंटे जैसी ध्वनि उत्पन्न करती है। चोलकालीन कांस्य मूर्तियाँ लुप्त मोम तकनीकी से बनाई जाती थी। तो ध्यान देंगे, चोलकालीन कांस्य की जो मूर्ति होती थी वो किस तकनीकी से बनाई जाती थी, तो लुप्त मोम की तकनीकी से बनाई जाती थी। अब लुप्त मोम की तकनीकी क्या है, यहाँ पर अच्छे से दिया हुआ है, तो इसको एक बार पढ़ लेंगे आप। एक बार मैं ही पढ़ देती हूँ, हालांकि ये पूछेगा तो नहीं, बस आपको जानकारी होनी चाहिए कि लुप्त मोम की तकनीकी कैसी होती थी। इसमें क्या करते थे कि सबसे पहले मोम की एक प्रतिमा बनाई जाती थी, इसे चिकनी मिट्टी से पूरी तरह लीप कर सूखने के लिए छोड़ दिया जाता है। यानी मतलब मान लीजिए कि ये मोम की प्रतिमा बनाई गई है और इस पर क्या करते थे, मिट्टी जो होती चिकनी मिट्टी, उससे इसको पूरा कवर कर देते थे, ठीक है, चिकना कर देते करके। जब वो सूख जाती थी तो उसे गर्म किया जाता था और उसके मिट्टी के आवरण में एक छोटा सा छेद बनाकर उस छेद के रास्ते सारा पिघला हुआ मोम बाहर निकल निकाल लिया जाता था। फिर चिकनी मिट्टी के खाली सांचे में उसी छेद के रास्ते पिघली हुई धातु भर दी जाती थी। जब वह धातु ठंडी होकर ठोस हो जाती थी तो चिकनी मिट्टी के आवरण को सावधानी पूर्वक हटा दिया जाता था और उसमें से निकली प्रतिमा को साफ करके चमका। देखिए कितना मतलब बढ़िया टेक्निक था उस टाइम पे, तकनीकी कितनी अच्छी थी कि कितना दिमाग था उनको कि पहले मोम का बनाते थे, फिर उस पर लेप लगाते थे चिकनी मिट्टी का, फिर जब वो सूखता था तो फिर मोम को पिघला कर निकाल लेते थे गर्म करके। जब मोम निकल जाता था तो उसमें धातु का वो जो है डालते थे।
धातु को पिघला करके डालते थे। और जो फिर क्या करते थे कि फिर इसे ऊपर के जब वो धातु जम जाती थी तो चिकनी मिट्टी को क्या करते थे, ऊपर से निकाल लेते थे और निकालने के बाद से फिर उनको ये धातु की मूर्ति मिल जाती थी, तो इसे घिस उस के आराम से इसको चमका देते थे। देखिए कितना दिमाग था उन्हें, ठीक है। तो बस इतना ध्यान रखेंगे आप कि चोलकालीन कांस्य मूर्ति कैसे बनती थी, तो लुप्त मोम तकनीकी के माध्यम से बनाई जाती थी। बाकी कहानी है तो इसको एक बार आप पढ़ लेंगे। आगे दिया है, मंदिर के कर्ता धर्ता मंदिर के धन को व्यापार एवं साहूकारी में लगाते थे। शनै शनै समय के साथ बड़ी संख्या में पुरोहित, पुजारी, कामगार, शिल्पी, व्यापारी आदि मंदिर तथा उसके दर्शनार्थियों एवं तीर्थयात्रियों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए मंदिर के आसपास बसते गए। और इसी से क्या हुआ, नगरीकरण का विकास हुआ, मतलब यहाँ मंदिरों के पास। और जब भी कहलाया ये मंदिर नगर, तो क्यों हुआ था यहाँ पर दे दिया है कि धीरे धीरे क्या हुआ, संख्या बढ़ी पुरोहित पुजारियों का, ठीक है, शिल्पकारियों का, व्यापारियों का। फिर ये लोग इनकी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए क्या करने लग गए, यहाँ पर आसपास सामान भी लाते थे और बसना भी स्टार्ट कर दिए। तो इस तरीके से मंदिर नगर का विकास हुआ। तो यहाँ पर दिया भी है, इस प्रकार मंदिर नगरों का विकास हुआ। इसी रीति से मंदिरों के चारों ओर अनेक नगरों का आविर्भाव हुआ, जैसे मध्य प्रदेश में भिल्लन स्वामिन, भीलसा या विदिशा और गुजरात में सोमनाथ। तो देखिए सोमनाथ तो सभी को पता है कि गुजरात में है, लेकिन ये भिल्लल, भिल्ल स्वामिन है ना, इसको एक बार आप देख लेंगे ये कहाँ पर है, तो ये मध्य प्रदेश में है। तो ये लोकेशन दे देगा और पूछ लेगा कि इसका संबंध किससे है, कहाँ से है। तो आपको ध्यान रखना है कि भिल्लन स्वामीन जो है, भिल्ल स्वामी जो है, स्वामीन ये कहाँ है, तो भीलसा या विदिशा, ये कहाँ है, तो ये मध्य प्रदेश में है। फिर है कुछ अन्य महत्वपूर्ण मंदिर नगर तमिलनाडु में कांचीपुरम तथा मदुरै और आंध्र प्रदेश में तिरुपति की बहुत ही इंपॉर्टेंट है, खास करके history ऑप्शनल वालों के लिए, ठीक है। इन लोकेशन को दे देगा मैपिंग में, ठीक है, जैसे भी मैपिंग वो दे देगा और आपसे पूछ लेगा एक महत्वपूर्ण मंदिर नगर, तो ध्यान देना है कौन कौन सा है, ठीक है। मध्य प्रदेश, ठीक है, फिर आपका गुजरात, ये सारी चीज़ें हैं तो वो ध्यान देंगे। तो ये गुजरात में सोमनाथ, एक तो इसका लिख लेंगे। मध्य प्रदेश में भिल्ल भिल्ल स्वामिन या भिलसा या विदिशा करके देगा, ठीक है। और फिर ये देखिए मंदिर नगर यहाँ तमिलनाडु का लोकेशन, और कांचीपुरम तथा मदुरै और आंध्र प्रदेश में तिरुपति। तो ये अच्छे से इन लोकेशनों के बारे में आप लिख लेंगे, ठीक है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट है ये, क्योंकि मैपिंग के जितने भी सवाल उठते हैं ना वो यहीं से उठते हैं, ठीक है।
history ऑप्शनल, ठीक है, ये ध्यान देंगे, ये आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। फिर तीर्थ स्थल भी धीरे धीरे नगरों के रूप में विकसित हो गए। वृंदावन और तिरुवन्नमलाई तमिलनाडु ऐसे नगरों के दो उदाहरण हैं, तो ध्यान देंगे इनका भी। तिरुवन्नमलाई कहाँ है? तो ये तमिलनाडु में है, और वृंदावन तो सभी को पता है उत्तर प्रदेश में है। तो ऐसे दो नगर, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। उदाहरण है अजमेर जो कि राजस्थान में है, बारहवीं शताब्दी में चौहान राजाओं की राजधानी थी। तो हालांकि इसको हम लोगों ने पिछले वीडियो में भी पढ़ा था, लेकिन एक बार फिर से यहाँ ध्यान रख लीजिए कि बारहवीं शताब्दी में अजमेर चौहान राजाओं की राजधानी थी। यहाँ पर पूछ लेगा, कई क्वेश्चन बनेंगे, चौहान राजाओं की राजधानी, चौहान राजाओं की राजधानी थी, ठीक है। बाकी आपका यहाँ पर ऑप्शन देगा, तो ध्यान आपको रखना है कहाँ थी, तो अजमेर, ठीक है। यह दे देगा कि बारहवीं शताब्दी, बारहवीं शताब्दी शताब्दी में अजमेर निम्नलिखित में से किस वंश की राजधानी थी, राजधानी थी। तो ध्यान देंगे किन की थी, तो ये थी चौहानों की या चामानों की, ठीक है। तो इसको आप एक बार देख लेंगे। आगे चलकर मुगलों के शासन में वह सूबा मुख्यालय बन गया। तो मुगलों के शासन में सूबा मुख्यालय किसको बनाया गया, तो वो बनाया गया था अजमेर को, ठीक है। ध्यान देंगे किसको बनाया गया था, तो ये बनाया गया था अजमेर को, ठीक है। यह नगर धार्मिक सह अस्तित्व का एक उत्कृष्ट उदाहरण प्रस्तुत करता है। तो यहाँ पर दे देगा वह नगर धार्मिक सह अस्तित्व का एक उत्कृष्ट उदाहरण दर्शाइए, ठीक है। तो ये मैपिंग देख लेंगे एक बार, मैपिंग वाले, ठीक है। आगे सुप्रसिद्ध सूफी संत ख्वाजा मैनुद्दीन चिश्ती यहाँ बारहवीं शताब्दी में बस गए थे और उनके दर्शनार्थी एवं श्रद्धालु सभी पंथों मतों के हुआ करते थे, ठीक है। तो यहाँ पर बस एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, वो ये कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती किस संप्रदाय से संबंधित थे, तो वो थे सूफी, सूफी संप्रदाय से, ठीक है। तो ये आप इसको एक बार देख लेंगे, सूफी संप्रदाय से संबंधित थे।
अजमेर के पास ही पुष्कर सरोवर है, सभी को पता है, ब्रह्मा जी का एकमात्र मंदिर है ये, ठीक है, पुष्कर, जहाँ प्राचीन काल से ही तीर्थयात्री आते रहे हैं। तो बस आपको ध्यान ये रखना है कि पुष्कर सरोवर कहाँ है, तो ये है अजमेर, अजमेर में है, कहाँ, तो राजस्थान, ठीक है। और एकमात्र ब्रह्मा जी का मंदिर यही है पुष्कर में, एकमात्र ब्रह्मा जी का मंदिर यही, ठीक है, तो ये भी ध्यान देंगे। अब यहाँ पर देखते हैं छोटे नगरों का संजाल। यह दिया आठवीं शताब्दी से ही उपमहाद्वीप में अनेक छोटे छोटे नगरों का संजाल सा बिछने लगा था। संभवतः उनका प्रादुर्भाव बड़े बड़े गांवों से हुआ था। उनमें आमतौर पर एक मंडपिका, जिसे बाद में मंडी कहा जाने लगा, होती थी। यहाँ आसपास के गांव वाले अपनी उपज बेचने के लिए लाते थे। उनमें ऐसी गलियां थीं जहाँ दुकानें एवं बाजार थे जिन्हें हट कहा जाता था। तो आपको पता है कि मंडी भी आप लोगों को पता है, ठीक है, और हट भी आपको पता है, हाट, कहीं कहीं इसको हाट, ये देखिए हाट दिया है, हाट हट, ठीक है। तो संबंध ये समझ लेंगे आप लोग इतना तो कि हाट का संबंध किससे है, मंडपिका का संबंध किससे है। इसके अलावा भिन्न भिन्न प्रकार के कारीगरों तथा शिल्पियों जैसे कुम्हारों, तेलियों, शक्कर बनाने वालों, ताड़ी बनाने वालों, सुनारों, लुहारों, पत्थर तोड़ने वालों आदि के अलग अलग बाजार होते थे। कुछ व्यापारी तो नगर में स्थायी रूप से बसकर अपना कारोबार करते थे, जबकि कुछ व्यापारी तो नगर में स्थायी रूप से बसकर अच्छा जबकि कुछ अन्य व्यापारी नगर नगर घूमकर क्रय विक्रय करते थे। देखिए पहले बहुत होता था, अभी तो क्या है बस कपड़े वाले आते हैं, ठीक है। पहले तो चूड़ी वाली भी आती थी, ठीक है, कुछ बच्चों के लिए सामान भी लेकर के आते थे। फिर वो पहले वो बनाते थे, माला वगैरह बनाते थे, मिठाई से माला, घड़ी, ऐसी चीज़ें बनती थी। तो ये चीज़ें पहले थी, अब तो क्या है कि काफ़ी बंद हो गया है। अब तो बस ये देख लेंगे कि थोड़ा बहुत फेरी वाले आ जाएंगे, कपड़े वाले, मच्छरदानी वाले, शॉल वाले, स्वेटर वाले। अब पहले की चीज़ें अब नहीं रह गई हैं। तो पहले ये सारी चीज़ें थीं जो लोग बहुत सी चीज़ों का घूम घूम करके बेचा करते थे। आसपास और दूर दराज के व्यापारी इन नगरों में स्थानीय उपज खरीदने और दूरवर्ती स्थानों के उत्पाद जैसे घोड़े, नमक, कपूर, केसर, पान, सुपारी और काली मिर्च जैसे मसाले बेचने के लिए आते थे। तो देखिए यहाँ पर पढ़ने का सिर्फ मतलब ये था एक बार कि आप लोगों के सामने एक बार इसको पढ़ दिया जाए कि क्या इम्पोर्टेंट है इसमें। तो इसमें कुछ भी एग्ज़ाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण नहीं है, जिसको आप छोड़ सकते हैं। ये उस टाइम का बताया हुआ है नगर कैसे होते थे, ये देखिए उस टाइम का ये बताया गया है। इस टाइम की चीज़ सोच करके ही बहुत अच्छा लगता है, कितना बढ़िया लगता होगा।
ठीक है, कहते हैं आमतौर पर कोई सामंत यानी परवर्ती काल का जमींदार इन नगरों में या इनके आसपास किले बंदी कर महल बना लेता था। ऐसे सामंत व्यापारियों, शिल्पकारों तथा उनके व्यापार की वस्तुओं पर कर लगाते थे और कभी-कभी इन करों के संग्रहण का अधिकार उन स्थानीय मंदिरों को प्रदान कर देते थे जिनका निर्माण स्वयं उनके द्वारा या धनाढ्य व्यापारियों द्वारा कराया गया होता था। ऐसे अधिकारों का उल्लेख अभिलेखों में किया गया है जो आज भी पाए जाते हैं। ठीक है, तो ये भी आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। बाजारों पर कर, यह राजस्थान से प्राप्त एक दसवीं शताब्दी के अभिलेख का सारांश है जिसमें वे शुल्क दिए गए हैं जो मंदिर प्राधिकारियों द्वारा वस्तुएं के रूप में वसूल किए जा सकते हैं। शक्कर और गुड़, रंग, धागा, रुई, नारियल, नमक, सुपारी, मक्खन, तिल, तेल और कपड़े पर लगाए जा, कर लगाए जाते थे। इसके अलावा व्यापारियों पर धातु की चीज़ें बेचने वालों, ठीक है, तो ये भी आप छोड़ दीजिए, इसमें भी कुछ नहीं है। बड़े और छोटे व्यापारी, देखिए मतलब बहुत कम टाइम में ये आपका ख़त्म हो जाएगा क्योंकि हमें सिर्फ वही देखना है। और इस तरीके से आप रिवीजन करेंगे तो आपको टाइम भी नहीं लगेगा और बहुत जल्दी ये वाला NCERT तो बहुत ही कम टाइम में ख़त्म हुआ। इसमें जो दूसरा और तीसरा चैप्टर था वो काफ़ी लंबा था, बाकी सब चैप्टर ऐसे ही हैं, उसमें ज़्यादा काम की चीज़ें नहीं हैं। जो काम की चीज़ें हम सिर्फ, हमको सिर्फ वहाँ से वही निकालना है। बड़े और छोटे व्यापारी, व्यापारी कई प्रकार के हुआ करते थे, उनमें बंजारे लोग भी शामिल थे। कई व्यापारी विशेष रूप से घोड़ों के व्यापारी अपने संघ बनाते थे जिनका एक मुखिया होता था और वह मुखिया उनकी ओर से घोड़े खरीदने के इच्छुक योद्धाओं से बातचीत करता था। तो बस यहाँ पर ये ध्यान रखना है कि बंजारे भी क्या होते थे, व्यापारी होते थे। ठीक है, ये पूछा भी है बीपीएससी में बंजारों का संबंध, तो कभी कृषि भी दिखाया हुआ है, तो आपको ध्यान रखना है कि उस टाइम पर बंजारे व्यापारी भी हुआ करते थे। ठीक है, तो बस आपको यहाँ से यही ध्यान रखना है, बाकी आप छोड़ सकते हैं। दक्षिण भारत में आठवीं शताब्दी और परवर्ती काल में अनेक ऐसे संघ थे, उनमें सबसे प्रसिद्ध मणिग्रामम और नानादेशी थे। तो ये इंपॉर्टेंट है कि मणिग्रामम और नानादेशी क्या थे, तो ये व्यापारी संघ थे। ठीक है, ये व्यापारी संघ थे, यहाँ पर दिया है। ये व्यापार संघ प्रायद्वीप के भीतर और दक्षिण पूर्व एशिया तथा चीन के साथ भी दूर दूर तक व्यापार करते थे। ठीक है, तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है, ये पूछा है, ये यूपीएससी का क्वेश्चन है, यूपीएससी का क्वेश्चन है। ठीक है, यहाँ पर मैं दूँ मणिग्रामम, मणिग्रामम और नाना देसी का संबंध किससे होता था? तो ये होता था व्यापारी संघ से, ठीक है। तो इतने पैराग्राफ में आपको दो ही चीज़ करनी थी, एक तो बंजारे जो कि व्यापारी होते थे और दूसरा मणिग्रामम और नानादेसी क्या था, तो ये एक व्यापारी संघ था। बस इतना ही आपको नोट्स बनाने हैं, इतना ही लिखना है। अगर आपको लग रहा है कि नोट्स नहीं बनाना है मुझे, तो फिर ऐसे भी आप साइड में लिख करके अपने NCERT के पीडीएफ में इसका रिवीजन कर सकते हैं। जो इम्पोर्टेंट नहीं है उसको क्रॉस कर दीजिए, ताकि उसके बाद जो मतलब दोबारा उसको देखने की ज़रूरत ना पड़े, उसको क्रॉस करते जाइए। जो इम्पोर्टेंट है केवल उसी चीज़ को आप देखिए। आगे इनके अलावा चेट्टियार और मारवाड़ी ओसवाल जैसे समुदाय भी थे जो आगे चलकर देश के प्रधान व्यापारी समूह बन गए, ठीक है। तो ये क्या थे? तो चेट्टियार, मारवाड़ी, ओसवाल एक समुदाय थे जो आगे जाकर के प्रधान व्यापारी समूह बन गए। तो ये तो खैर इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, इसको छोड़ सकते हैं आप, बस ऐसे इसको नज़र से निकाल लीजिएगा कि क्या होते थे ये। गुजराती व्यापारियों में हिंदू बनिया और मुस्लिम बोहरा दोनों समुदाय शामिल थे। वे दूर दूर तक लाल सागर के बंदरगाहों व फारस की खाड़ी, पूर्वी अफ्रीका, दक्षिण पूर्व एशिया तथा चीन से व्यापार करते थे। वे इन पत्तनों में कपड़े और मसाले बेचते थे और बदले में अफ्रीका से सोना और हाथी दांत एवं दक्षिण पूर्व एशिया और चीन से मसाले, टीन, मिट्टी के नीले बर्तन और चांदी लाते थे। तो यहाँ आपको ध्यान ये रखना है, एक तो जो गुजराती व्यापारी थे, व्यापार कहाँ कहाँ से करते थे? तो लाल सागर के बंदरगाह, फारस की खाड़ी, पूर्वी अफ्रीका, दक्षिण पूर्व एशिया तथा चीन से ये व्यापार करते थे, ठीक है। खास करके यहाँ ध्यान देंगे क्योंकि चेंज इसी को करेगा, ये कर देगा काला सागर, काला सागर, ठीक है, जो कि गलत है। तो ये आपको ध्यान रखना है यहाँ पर। वे पत्तनों में कपड़े मसाले बेचते थे और बदले में देखिए आयात क्या क्या करवा रहे हैं ये, तो ये अफ्रीका से सोना और हाथी दांत मंगवाते थे, ठीक है। दक्षिण पूर्व एशिया और चीन से मसाले, टीन, मिट्टी के नीले बर्तन और चांदी लाते थे। तो बस ये सामान का वो कर लेंगे आप क्या क्या आयात करते थे ये, ठीक है। ये चीज़ आप इसको एक बार देख लेंगे अच्छे से। आगे देखते हैं, पश्चिमी तट के नगरों में अरबी, फारसी, चीनी, यहूदी और सीरियाई ईसाई बस गए थे। लाल सागर की बंदरगाहों में बेचे जाने वाले भारतीय मसाले और कपड़े इतावली व्यापारियों द्वारा खरीदे जाते थे और वहां से वे उन्हें आगे यूरोपीय बाजारों में पहुंचाते थे। उनसे व्यापार में बहुत लाभ होता था। उष्णकटिबंधीय जलवायु में उगाए जाने वाले मसाले जैसे कि काली मिर्च, दालचीनी, जायफल, सोंठ आदि यूरोपीय व्यंजनों के महत्वपूर्ण अंग बन गए थे और भारतीय सूती कपड़ा बहुत लुभावना होता था। ये चीज़ें ही यूरोपीय व्यापारियों को भारत तक खींच लाई। समय के साथ साथ व्यापार और नगरों का रूप किस प्रकार बदला, इसके बारे में हम शीघ्र आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ से कुछ भी आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, बस यहाँ से ये ध्यान रखिएगा आप यहाँ कि जो काली मिर्च होता था ना, इसको यवन प्रिय भी कहते हैं, यवन प्रिय, यवन प्रिय, ठीक है। और इसको कहते थे, और एक कहते थे काला सोना, काला सोना भी कहते थे। तो ध्यान देंगे यवन प्रिय आए या काला सोना आए, यवन प्रिय आए या काला सोना आए, इन दोनों का संबंध किससे है? तो यह है काली मिर्च से। आगे देखते हैं काबुल। काबुल अपने पहाड़ी और विषम भूदृश्य भूदृश्य के साथ सोलहवीं शताब्दी में राजनीतिक और वाणिज्यिक दृष्टि से महत्वपूर्ण बन गया था। काबुल और कांधार सुप्रसिद्ध रेशम मार्ग से जुड़े हुए थे। साथ ही घोड़े का व्यापार भी मुख्य रूप से इसी मार्ग से होता था। तो घोड़े का व्यापार कहाँ से होता था? तो ये होता था काबुल के मार्ग से, ठीक है। सत्रहवीं शताब्दी में हीरो को, हीरो के एक सौदागर जो बैप्टिस्टे ट्रेवर्नियर ने अनुमान लगाया था कि काबुल में घोड़ों का व्यापार प्रतिवर्ष तीस हजार रुपये का होता था, जो उन दिनों में एक बड़ी भारी रकम समझी जाती थी। काबुल में मेवे, खजूर, गलीचे, रेशमी कपड़े और ताज़े फल ऊँटों पर लाद कर लाए जाते थे और उपमहाद्वीप तथा अन्य भागों में बेचे जाते थे। इनके अलावा गुलाम भी बिक्री के लिए लाए जाते थे। तो यहाँ पर बस आपको ध्यान ये रखना है, एक तो ये काबुल से घोड़े मंगाए जाते थे, ठीक है। और दूसरा ध्यान ये रखना आपको कि ये क्या था, ये रेशम मार्ग से जुड़ा था, रेशम मार्ग से जुड़ा था, बस इतना ध्यान रखना आप। आगे देखते हैं नगरों में शिल्प। नगरों में शिल्प। बीदर के शिल्पकार तांबे तथा चांदी में जड़ाई के काम के लिए इतने अधिक प्रसिद्ध थे कि इस शिल्प का नाम ही बीदरी पड़ गया। तो बीदरी शिल्प, बीदरी शिल्प क्या है? बीदरी शिल्प क्या है? तो ये तांबे और चांदी के जड़ाई से संबंधित कार्य है, ठीक है। पांचाल अर्थात विश्वकर्मा समुदाय, जिसमें सुनार, कसेरे, लुहार, राजमिस्त्री और बढ़ई शामिल थे। मंदिरों के निर्माण के लिए आवश्यक थे। इसके अलावा इसके अलावा वे राजमहलों, बड़े बड़े भवनों, तालाबों और जलाशयों के निर्माण में भी अपनी महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते थे। इस प्रकार सालियार या कैकोलार जैसे बुनकर भी समृद्धशाली समुदाय बन गए थे। तो बस यहाँ से ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है कि सालियार या कैकोलार क्या इनका संबंध किससे होता था? तो ये एक बुनकर होते थे। अगर मैं लिख दूँ यहाँ पर तो सालियार, सालियार या कैकोलार, कैकोलार ये क्या होते थे? तो ये बुनकर होते थे, बुनकर, ठीक है, ये ध्यान रखना आपको। वे मंदिरों को भारी दान दिया करते थे। वस्त्र निर्माण से संबंधित कुछ अन्य कार्य जैसे कपास को साफ करना, काटना और रंगना भी स्वतंत्र व्यवसाय बन गए थे, जिनके लिए विशेषज्ञता की आवश्यकता होती थी। तो ये सब छोड़ दीजिए आप, बस आपको ये शब्दावली ध्यान रखनी है कि सालियार और कैकोलार क्या होते थे, तो ये बुनकर होते थे, ठीक है, बस। शहरों के बदलते हुए भाग्य, अब इसमें देखते हैं क्या है। कई शताब्दियों के लंबे समय में अहमदाबाद, गुजरात जैसे कुछ नगर बड़े व्यापारिक केंद्रों के रूप में विकसित हो गए, लेकिन तंजावुर जैसे कुछ अन्य नगर पहले की अपेक्षा विस्तार तथा महत्व की दृष्टि से सिकुड़ गए। इसी काल में पश्चिम बंगाल में भागीरथी नदी के तट पर स्थित मुर्शिदाबाद रेशमी वस्त्रों के प्रमुख केंद्र के रूप में उभरा था। वह 1704 ईस्वी में बंगाल की राजधानी बन गया, लेकिन इसी शताब्दी के दौरान उसका सितारा डूब गया, क्योंकि वहाँ के बुनकर इंग्लैंड की मिलों से बनकर आए सस्ते कपड़ों के साथ प्रतियोगिता में टिक ना सके। तो यहाँ से अब आपको इतने में से क्या फैक्ट निकालना है, सबसे पहले तो ये निकालना है कि मुर्शिदाबाद, इसके बारे में अगर हम देखें मुर्शिदाबाद, तो इसकी अवस्थिति कहाँ है? मुर्शिदाबाद की अवस्थिति कहाँ है ये? तो ये है भागीरथी, भागीरथी नदी के तट पर। एक तो ये हो गया। दूसरा बंगाल की राजधानी थी। कौन? तो मुर्शिदाबाद ही था, मुर्शिदाबाद। और दूसरा, तीसरा तो रेशमी वस्त्रों का, रेशमी वस्त्रों का महत्वपूर्ण केंद्र था, केंद्र था। बस इतनी चीज़ें आपको यहाँ से निकालनी है। अगर नोट आप बना रहे हैं अपने नोट्स ना, तो उस नोट्स में सिर्फ इतना ही लिखना है कि इसका इम्पोर्टेंस क्या था। आगे देखते हैं हम्पी, मसूलीपट्टनम और सूरत नज़दीक से एक नज़र। हम्पी की वास्तुकला का सौंदर्य। हम्पी नगर कृष्णा और तुंगभद्रा नदियों की घाटी में स्थित है। सबसे पहले तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्ट आपका यही है कि हम्पी कहाँ पर स्थित है, तो ये कृष्णा और तुंगभद्रा नदियों के घाटी में स्थित है। ठीक है, यहाँ नाम चेंज कर देगा, कृष्णा और तुंगभद्रा है तो दोनों में से किसी एक का नाम चेंज करके आपको घुमा देगा। यह नगर 1336 में स्थापित विजयनगर साम्राज्य का केंद्र स्थल था। तो हम्पी क्या था? तो विजयनगर साम्राज्य का केंद्र स्थल था। हम्पी के शानदार खंडहरों से पता चलता है कि उस शहर की किलेबंदी उच्च कोटि की थी। किले की दीवारों के निर्माण में कहीं भी सारे, कहीं भी गारे चूने जैसे किसी भी जोड़, जोड़ने वाले मसाले का प्रयोग नहीं किया गया था और शिलाखंडों को आपस में फंसाकर गुथा गया था। तो ये सब आपको ध्यान देने की जरूरत नहीं किससे गूथा गया था, किससे बना था, कितना मजबूत था। बस ध्यान आपको ये रखना है कि हम्पी नगर जो है वो कृष्णा और तुंगभद्रा नदियों की घाटी में स्थित है। दूसरा, ये हम्पी जो है वह 1336 ईस्वी में स्थापित हुआ था और विजयनगर साम्राज्य का एक ये केंद्र स्थल था। बस इतना ध्यान रखना। यहाँ पर लिख दूँ मैं अगर हम्पी, हम्पी समझ जाएगा, मैं हम्पी ले रही हूँ। तो सबसे पहले हम देखेंगे स्थापना। स्थापना वो हुआ था 1336 ईस्वी, ठीक है। दूसरा स्थिति, और वह स्थिति अगर हम देखें तो कहाँ है, तो ये है कृष्णा और तुंगभद्रा, कृष्णा और तुंगभद्रा नदी घाटी में। और तीसरा विजयनगर, क्या कह सकते हैं, यह, यह विजयनगर साम्राज्य का केंद्र स्थल था, केंद्र स्थल था। बस इतने ही आपको यहाँ से नोट डाउन करने हैं। आगे देखते हैं एक किले बंद, एक किला बंद नगर। एक पुर्तगाली यात्री डोमिंगो पेज ने सोलहवीं शताब्दी में हम्पी नगर का वर्णन इस प्रकार किया है। तो ध्यान देंगे, सबसे पहले तो ये ध्यान देंगे कि ये डोमिंगो पेज था, ये क्या था, कौन सा यात्री था, ये पुर्तगाली यात्री था। गोवा से आने वाले लोग जिस प्रवेश द्वार से गुजरते हैं उस द्वार के भीतर राजा ने एक अत्यंत सुदृढ़ प्राचीरबद्ध नगर बसा रखा है जो दीवारों और बुर्जों से सुरक्षित है। ये दीवारें अन्य नगरों की दीवारों जैसे जैसा नहीं है, बल्कि बहुत मजबूत राजगिरी का ऐसा नमूना है जो अन्य भागों में बहुत कम देखने को मिलेगा। उसके भीतर उसी रीति से बनाए गए भवनों की अत्यंत सुंदर कतारें हैं जिनकी छतें सपाट चपटी हैं। तो ये सब आपको ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको इतना ध्यान रखना है कि डोमिंगो पेज एक पुर्तगाली यात्री था, बस। आगे हम्पी की वास्तुकला विशिष्ट प्रकार की थी। वहाँ के शाही भवनों में भव्य मेहराब और गुंबद थे। वहाँ स्तंभों वाले कई विशाल कक्ष थे जिनमें मूर्तियों को रखने के लिए आले बने हुए थे। यहाँ सुनियोजित बाग बगीचे भी थे जिनमें कमल और टोंडों की आकृति वाले मूर्तिकला के नमूने थे। पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दियों के अपने समृद्धि काल में हम्पी कई वाणिज्यिक और सांस्कृतिक गतिविधियों से गुंजायमान रहता था। उन दिनों हम्पी के बाजारों में मूरों, चिट्टियों और पुर्तगाली जैसे यूरोपीय व्यापारी एजेंटों का जमघट लगा रहता था। तो इन सारे में से ये तो आपको बिल्कुल नहीं ध्यान रखना है, ठीक है, किसमें क्या कक्ष थे, क्या था, कैसा था इसका। बस यहाँ से आपको ये ध्यान रखना है कि ये मूरों का संबंध किससे था, तो ये मुस्लिम सौदागरों के लिए सामूहिक रूप से प्रयुक्त नाम होता था, मुस्लिम सौदागरों का सामूहिक नाम। और ये जो चेट्टी और पुर्तगाली जैसे यूरोपीय, ये चेट्टी क्या होते थे, तो ये यूरोपीय व्यापारी होते थे, ठीक है। तो बस ये दो चीज़ आपका ध्यान रखना है। अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ आपको तो मूरों, मूरों का संबंध निम्नलिखित में से किससे था, तो ये था मुस्लिम सौदागरों के, सामूहिक मुस्लिम सौदागरों से, ठीक है, सामूहिक मुस्लिम सौदागरों से, ठीक है। और चेट्टी, तो ये आप देख लेंगे यहाँ पर चेट्टी दिया हुआ है, यहाँ पर लिख देती हूँ मैं चेट्टी। चेट्टी कौन थे? तो ये यूरोपीय व्यापारी थे, यूरोपीय व्यापारी थे। बस इतना ही आपको यहाँ से लिखना है इस पूरे को। आगे है, मंदिर सांस्कृतिक गतिविधियों के केंद्र होते थे और देवदासियों विरूपाक्ष शिव मंदिर के अनेक स्तंभ वाले विशाल कक्षों में देव प्रतिमा, राजा तथा प्रजाजनों के समक्ष नृत्य किया करती नृत्य किया करती थी। महानवमी पर्व जो आज दक्षिण में नवरात्रि पर्व कहलाता है, उन दिनों हम्पी में एक अत्यंत महत्वपूर्ण पर्व माना जाता था। पुरातत्वविदों ने उस महानवमी मंच को खोज निकाला है जहां राजा अपने अतिथियों का स्वागत सत्कार करता था, ठीक है। तो यहाँ से कुछ भी आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ देखते हैं, अधीनस्थ व्यक्तियों से नजराने उपहार लिया करता था, यानी राजा। वही विराजमान होकर राजा नृत्य एवं संगीत तथा मल्ल युद्ध के कार्यक्रम भी देखा करता था। तो उस टाइम के जो कार्यक्रम थे आप देख सकते हैं, तो मल्ल युद्ध भी होते थे उस टाइम पे, ठीक है। बस ऐसे इसको ध्यान में रख लीजिएगा, वैसे पूछिएगा नहीं है। पंद्रह सौ पैंसठ में दक्कनी सुल्तानों गोलकुंडा, बीजापुर, अहमदनगर, बरार और बीदर के शासकों के हाथों विजयनगर की पराजय के बाद हम्पी का विनाश हो गया। तो ये भी छोड़ दीजिए, पतन से है तो इसको भी देखने की ज़रूरत नहीं। जब मेंस के हिसाब से हम पढ़ेंगे चीज़ों को, जब इसको समझेंगे। बाकी एक शब्द है वाणिज्यिक केंद्र, तो इतना तो आप सभी को पता होगा कि एक ऐसा स्थान होता है जहाँ पर विभिन्न उत्पादों माल, विभिन्न उत्पादन केंद्रों से आने वाला माल खरीदा और बेचा जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं सूरत पश्चिम का प्रवेश द्वार। तो सबसे पहले तो देखिए यही दे दिया सूरत क्या कहलाता था, तो पश्चिम का प्रवेश द्वार किसको कहते हैं, तो सूरत, सूरत को कहते हैं। तो यह देख लेंगे सूरत पश्चिम प्रवेश का द्वार कहलाता था, ठीक है। सूरत मुगल काल में कैम्बे, आज के खंबात और कुछ समय बाद के अहमदाबाद के साथ साथ गुजरात में पश्चिमी व्यापार का वाणिज्यिक केंद्र बन गया। सूरत होर्मुज की खाड़ी से होकर पश्चिम एशिया के साथ व्यापार करने के लिए मुख्य द्वार था, इसलिए इसको कहते हैं पश्चिम का प्रवेश द्वार सूरत को, ठीक है, क्योंकि ये मुख्य व्यापार था यहाँ पर, मतलब अब व्यापार करने के लिए ये मुख्य द्वार था इन इन जगहों से। सूरत को मक्का का प्रस्थान द्वार भी कहा जाता है। तो देखिए एक पीटी का फैक्ट ये है कि मक्का का प्रस्थान द्वार किसे कहते हैं, तो ये कहते हैं सूरत को, क्योंकि बहुत से हज यात्री जहाज से यहीं से रवाना होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं लिख दूँ सूरत पश्चिमी पश्चिमी, ये कह सकते हैं पश्चिम का प्रवेश द्वार।
क्या था? तो वो था सूरत, सूरत, ठीक है। फिर मक्का का, मक्का का प्रस्थान द्वार, ये भी किसको कहते हैं? सूरत। बस इतना आपको यहाँ से ध्यान रखना है। फिर सूरत एक सर्वदेशीय नगर था जहाँ सभी जातियों और धर्मों के लोग रहते थे। सत्रहवीं शताब्दी में वहाँ पुर्तगालियों, डचों, अंग्रेजों के कारखाने एवं माल गोदाम थे। ये देखिए यहाँ पर दिया है किसके किसके माल गोदाम थे, तो ये देख सकते हैं तीन दिया है यहाँ पर। अंग्रेजी इतिहासकार ओबिंगटन ने सोलह सौ नवासी में सूरत बंदरगाह का वर्णन करते हुए लिखा है कि किसी भी एक वक्त पर भिन्न भिन्न देशों के औसतन एक सौ जहाज इस बंदरगाह पर लंगर डाले खड़े देखे जा सकते थे। तो छोड़ दीजिए ये सब। फिर है सूरत में ऐसी अनेक दुकानें थीं जो सूती कपड़ा थोक और फुटकर कीमतों पर बेचती थीं। सूरत के वस्त्र अपने सुनहरे गोटा किनारियों के लिए प्रसिद्ध थे और उनके लिए पश्चिम एशिया, अफ्रीका और यूरोप में बाजार उपलब्ध थे। राज्य ने विश्व के सभी भागों पर नगर से आने वाले लोगों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए अनेक विश्राम गृह बनाए। यहाँ भव्य भवन और असंख्य मनोरंजन स्थल से सूरत में काठियावाड़ी सेठों तथा महाजनों की बड़ी बड़ी साहूकारी कंपनियां थीं। उल्लेखनीय है कि सूरत से जारी की गई हुंडियों को दूर दूर तक मिस्र में काहिरा, इराक में बसरा और बेल्जियम से एंटवर्प के बाजारों में मान्यता प्राप्त थी। तो देखिए यहाँ से आपको कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। एक शब्द यहाँ पर हुंडी, तो हुंडी का यहाँ बहुत बढ़िया दिया है। हुंडी एक ऐसा दस्तावेज, हालांकि ये यूपी, यूपीएससी का, यूपीएससी का पीवाईक्यू है, प्रीवियस में पूछा गया है। एक साथ आ, कुछ बच्चों का डिमांड होता है कि पीवाईक्यू को इसी के साथ करवाया जाए, लेकिन मैं सोच रही हूँ जब ये ख़त्म हो जाएगा तो चैप्टर वाइज ले करके पूरे को करवा देंगे क्विज को, कि किससे किससे कितने क्वेश्चंस आए हुए हैं, वो सही रहेगा। अभी क्या करवाते चलेंगे तो आप भूलते जाएंगे, फिर अदर चीज़ों पर आप ध्यान नहीं देंगे, तो फिर सिर्फ उसी को याद करेंगे कि हाँ ये क्वेश्चन आया हुआ है, इसलिए एक साथ ले लेंगे सभी को। बाकी यहाँ पर जो भी अंडरलाइन किया जा रहा है, जो बताया जा रहा है, वो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो संभावनाएं हैं कि क्वेश्चन बन सकता है, क्योंकि ऐसे ही चीज़ें, ऐसे ही जो शब्दावलियाँ होती हैं उन्हीं से क्वेश्चन बनता है, ठीक है। तो यहाँ देखते हैं, हुंडी एक ऐसा दस्तावेज जिसमें एक व्यक्ति द्वारा जमा कराई गई रकम दर्ज रहती है। हुंडी को कहीं कहीं अन्यत्र प्रस्तुत करके जमा की गई राशि प्राप्त की जा सकती है। बस इतना ध्यान रखना, हुंडी क्या होता था, एक दस्तावेज होता था हुंडी, ठीक है।
किंतु सत्रहवीं शताब्दी के अंतिम वर्षों में सूरत का भी अधपतन प्रारंभ हो गया। इसके कई कारण थे। मुगल साम्राज्य के पतन के कारण बाजारों तथा उत्पादकता की हानि, पुर्तगालियों द्वारा समुद्री मार्गों पर नियंत्रण और बम्बई से प्रतिस्पर्धा, जहां सोलह सौ अड़सठ में अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना मुख्यालय स्थापित कर लिया था। आज सूरत एक महत्वपूर्ण वाणिज्यिक केंद्र है। तो ध्यान देंगे, ये मेंस के हिसाब से है, ठीक है, तो इसको यहाँ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। जब history मेंस का हम आंसर राइटिंग करेंगे क्वेश्चनों का, तो उसमें हम देखेंगे कि इन सारी चीज़ों का हम कैसे यूज कर सकते हैं। अभी आप सिर्फ प्री के हिसाब से पढ़िए, हालांकि मेंस के हिसाब से भी कई चीज़ें बताई गई हैं जहाँ पे क्वेश्चन आया हुआ है, तो आ, पिछले वीडियो में मेंस के हिसाब से भी क्वेश्चन करवाए गए हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल इतना ही पढ़िए, आगे सब किया जाएगा इसमें। जोखिम भरा दौर, मसूलीपट्टनम के लिए चुनौती। मसूलीपट्टनम या मछलीपट्टनम नगर कृष्णा नदी के डेल्टा पर स्थित है। तो सबसे पहले तो इसका लोकेशन ध्यान देंगे कहाँ पर है ये। सत्रहवीं शताब्दी में यह भिन्न भिन्न प्रकार की गतिविधियों का नगर था। हॉलैंड और इंग्लैंड दोनों देशों की ईस्ट इंडिया कंपनियों ने मसूलीपट्टनम पर नियंत्रण प्राप्त करने का प्रयत्न किया, क्योंकि तब तब तक ये वह आंध्र तट का सबसे महत्वपूर्ण पत्तन बन गया था। मसूलीपट्टनम का किला हॉलैंड वासी हॉलैंड वासियों ने बनाया था। तो यहाँ से सिर्फ इतना ध्यान देंगे कि जो मसूलीपट्टनम का किला था उसको किसने बनाया, तो हॉलैंड वासियों ने बनाया था, बस। यह है मछुआरों का एक गरीब नगर। अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी के एक गुमास्ते विलियम मेथवल ने 1620 ईस्वी में इन शब्दों में मसूलीपट्टनम का वर्णन किया है। यह गोलकुंडा का मुख्य पत्तन है, मतलब इसके मसूलीपट्टनम के बारे में बोला जा रहा है कि यह गोलकुंडा का मुख्य पत्तन है, जहां परम पूज्य ईस्ट इंडिया कंपनी अपना एजेंट रखती है। यह एक छोटा नगर है पर घना बसा हुआ, बिना किसी चार दीवारी के और ख़राब तरीकों से बना हुआ, न ही यह अच्छी जगह स्थित है। इसके सभी जल स्रोत खारे पानी के हैं। पहले यह एक गरीब मछुआरा नगर था, आगे चलकर यहाँ जहाज़ों के लिए लंगर डालने की सुविधा हो गई, जिससे व्यापारी लोग यहाँ रहने लगे और चूँकि हमारे तथा हॉलैंड के निवासी यहाँ इस तट पर आते जाते रहते थे, यह उनके लिए निवास की व्यवस्था करता है। ठीक है, तो बस आपको कुछ यहाँ से ध्यान नहीं रखना है, बस इतना ध्यान रखना है कि मसूलीपट्टनम गोलकुंडा का मुख्य पत्तन था। ठीक है, बस ये, बस इतना ही।
ये गुमास्ता क्या होता है? ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा नियुक्त व्यापारी। तो एक शब्दावली है गुमास्ता, गुमास्ता इसका संबंध किससे है? तो ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापारियों से है, जो नियुक्त करते थे वो व्यापारी को, उससे है। आगे गोलकुंडा के कुतुबशाही शासकों ने कपड़ों, मसालों और अन्य चीज़ों की बिक्री पर शाही एकाधिकार लागू किया, जिससे कि वहाँ का व्यापार पूरी तरह ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों में न चला जाए। विभिन्न व्यापारी समूहों, गोलकुंडा के कुलीन वर्गों, फारसी सौदागरों, तेलुगु, कोमटी चेट्टियार और यूरोपीय व्यापारियों ने नगर को घनी आबादी वाला और समृद्धशाली बना दिया। जब मुगलों ने गोलकुंडा तक अपनी शक्ति बढ़ा ली तो उनके प्रतिनिधि सूबेदार मीर जुमला ने, जो कि स्वयं एक सौदागर था, हॉलैंड वासियों और अंग्रेजों को आपस में भिड़ाना शुरू कर दिया। सोलह सौ छियासी सत्तासी में मुगल बादशाह औरंगजेब ने गोलकुंडा को मुगल साम्राज्य में मिला लिया। तो अब तक जो हमने ये पैराग्राफ पढ़ा, ये और ये, तो यहाँ से सिर्फ एक ही चीज़ इंपॉर्टेंट है और वो ये है कि गोलकुंडा को मुगल साम्राज्य में किसने मिलाया था? तो औरंगजेब ने मिलाया था। बस यही एक फैक्ट है यहाँ पर, ठीक है। अब यूरोपीय कंपनियों के सामने अन्य विकल्प ढूंढने की समस्या आ खड़ी हुई। कंपनी की नई नीति के अंतर्गत केवल इतना ही पर्याप्त नहीं था कि पत्तन भीतरी प्रदेशों के उत्पादन केंद्रों के साथ संबंध बनाए, बल्कि इस बात की भी आवश्यकता महसूस की गई कि कंपनी के नए केंद्र एक साथ राजनीतिक, प्रशासनिक तथा वाणिज्यिक भूमिकाएं भी अदा करें। जब कंपनी के व्यापारी बम्बई, कलकत्ता, मद्रास चले गए, तब मसूलीपट्टनम अपने व्यापार और समृद्धि दोनों खो बैठा और 18वीं शताब्दी के दौरान उसका अधपतन हो गया और आज वह एक छोटे से जीर्ण शीर्ण नगर में नगर से अधिक कुछ नहीं है। तो कुछ भी आपको ध्यान रखने की ज़रूरत यहाँ से नहीं है। अब यहाँ देखते हैं नगर और व्यापारी, नए नगर और व्यापारी। यहाँ है सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दियों में यूरोप के देश व्यापारिक उद्देश्यों से मसालों और कपड़ों की तलाश में लगे हुए थे, जो यूरोप और पश्चिमी एशिया दोनों जगह लोकप्रिय हो गए थे। अंग्रेजों, हॉलैंड वासियों और फ्रांसीसियों ने पूर्व में अपनी वाणिज्यिक गतिविधियों का विस्तार करने के लिए अपनी अपनी ईस्ट इंडिया कंपनी बनाई। भारत में तो मुल्ला अब्दुल गफूर और बिरजी बिरजी बोरा जैसे कुछ बड़े भारतीय व्यापारियों ने, जिनके पास बड़ी संख्या में जहाज़ थे, उनका मुकाबला किया। किंतु यूरोपीय कंपनियों ने समुद्री व्यापार पर अपना नियंत्रण स्थापित करने के लिए अपने नौशक्ति का प्रयोग किया और भारतीय व्यापारियों को अपने एजेंट के रूप में कार्य करने के लिए मजबूर कर दिया। अंततः अंग्रेज उपमहाद्वीप में सर्वाधिक सफल वाणिज्यिक एवं राजनीतिक शक्ति के रूप में उभर कर स्थापित हो गए। तो यहाँ से भी आपको कुछ भी याद करने की ज़रूरत नहीं है।
वस्त्रों जैसे जैसी वस्तुओं की मांग में तेजी आने आ जाने से अधिकाधिक लोगों ने कताई, बुनाई, धुलाई, रंगाई आदि का धंधा अपना लिया। इससे इन शिल्पों का बहुत विस्तार हुआ। भारतीय वस्त्रों के रूप में भारतीय वस्त्रों के रंग रूप और डिज़ाइन अधिकाधिक परिष्कृत होते गए, किंतु इस काल में शिल्पकारों की स्वतंत्रता घटने लगी। शिल्पी जन पेशगी की प्रणाली पर काम करने लगे, जिसका अर्थ यह है कि उन्होंने जिन यूरोपीय एजेंटों से पहले ही पेशगी ले ली थी उन्हीं के लिए उन्हें कपड़ा बुनना होता था। जैसे कि पहले एडवांस में कि बुकिंग नहीं करवा देते हम कि हाँ ठीक है आ, ये हमारा काम इतने दिन में हो जाता है, ऑर्डर देते ना, तो वो ऑर्डर देते थे कि ये चीज़ चाहिए जब ये काम करते थे। अब बुनकरों को अपना कपड़ा या बुनाई के नमूने बेचने की स्वतंत्रता नहीं थी। उन्हें तो कंपनी के एजेंटों द्वारा निर्धारित डिज़ाइन के कपड़े उन्हीं की मांग के अनुसार बनाने पड़ते थे। तो ये भी आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ से भी कुछ भी नहीं है पढ़ने के लिए। अट्ठारहवीं शताब्दी में बम्बई, कलकत्ता और मद्रास नगरों का उदय हुआ। तो बस ये ध्यान रखेंगे कि अट्ठारहवीं शताब्दी में कलकत्ता और मद्रास नगरों का उदय हुआ, ठीक है, इन तीनों का, बम्बई, कलकत्ता और मद्रास, जो आज प्रमुख महानगर हैं। शिल्प और वाणिज्य में बड़े बड़े परिवर्तन आए। जब बुनकर जैसे कारीगर, सौदागर यूरोपीय कंपनी द्वारा बनाए गए इन नए इन नए नगरों में स्थापित ब्लैक टाउन्स में स्थानांतरित हो गए। ब्लैक यानी देसी व्यापारियों और शिल्पकारों को इन ब्लैक टाउन्स में सीमित कर दिया गया, जबकि गोरे शासकों ने मद्रास में फोर्ट सेंट जॉर्ज और कलकत्ता में फोर्ट सेंट विलियम की शानदार कोठियों में अपने आवास बनाए। अट्ठारहवीं शताब्दी में शिल्प का शिल्प कलाओं तथा वाणिज्य की कहानी हम अगले वर्ष पढ़ेंगे। तो यहाँ से ये चीज़ बिल्कुल ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है, बस एक चीज़ ध्यान रखना है यहाँ से आपको कि फोर्ट सेंट जॉर्ज कहाँ है, यानी सेंट जॉर्ज का किला। तो फोर्ट सेंट जॉर्ज ये कहाँ है आपका, तो ये है मद्रास में, ठीक है। और दूसरा है fort Saint fort Saint William, ये कहाँ है आपका, तो ये है कलकत्ता में, ये कलकत्ता में है। तो ध्यान देंगे, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। फोर्ट सेंट जॉर्ज पूछे तो ये है आपका मद्रास में, फोर्ट सेंट विलियम पूछे तो ये है आपका कलकत्ता में। बस यहाँ से दो ही चीज़ें आपको ध्यान रखने की ज़रूरत थी, बाकी कुछ भी इम्पोर्टेंट नहीं है। इन दोनों फैक्टर को आप कॉपी में नोट कर लेंगे।
आगे देखते हैं वास्को डी गामा और क्रिस्टोफर कोलंबस। पंद्रहवीं शताब्दी में यूरोपीय नाविकों द्वारा समुद्री मार्ग खोजने के अभूतपूर्व कार्य किए गए। तो ध्यान देंगे कब किए गए थे, तो ये किए गए थे पंद्रहवीं शताब्दी में यूरोपीय नाग नाविकों के द्वारा समुद्री मार्ग खोजने का अभूतपूर्व कार्य किए गए थे, ठीक है। उनमें से अनेक नाविक भारतीय उपमहाद्वीप तक पहुंचने का मार्ग खोजने और मसाले प्राप्त करने की इच्छा से प्रेरित थे। पुर्तगाली नाविक वास्को डी गामा अटलांटिक महासागर के साथ साथ यात्रा करते हुए केप ऑफ गुड होप से निकलकर और हिंद महासागर को पार करके भारत पहुंचा। उसने अपनी पहली यात्रा को पूरा करने में एक वर्ष से भी अधिक समय लगा, यानी पहली यात्रा जब उन्होंने पूरा किया तो उनको एक साल से भी ज़्यादा समय लगा। वह चौदह सौ अट्ठानवे में कालीकट पहुंचे और अगले वर्ष पुर्तगाल की राजधानी लिस्बन लौट गए। तो ये देखिए यहाँ से कई सारे फैक्ट हैं, अभी इसको हम निकाल लेंगे। इस समुद्री यात्रा के दौरान उसके चार में से दो जहाज़ नष्ट हो गए और 170 यात्रियों में से केवल चौवन ही जीवित बचे। इस प्रत्यक्ष खतरों के बावजूद जो मार्ग खोले या खोजे गए वे अत्यंत लाभकारी सिद्ध हुए और उसके बाद तो अंग्रेज, हॉलैंडवासी और फ्रांसीसी नाविकों ने भी उनका अनुसरण करना प्रारंभ कर दिया। भारत पहुंचने के लिए समुद्री मार्गों की खोज का एक अन्य सुपरिणाम निकला जिसकी किसी को आशा नहीं थी। एक इटलीवासी क्रिस्टोफर कोलंबस ने भारत पहुंचने का मार्ग खोजने के लिए अटलांटिक महासागर को पार करके पश्चिम की ओर यात्रा करने का निश्चय किया। उसका सोचना था कि चूंकि पृथ्वी गोल है इसीलिए वह पश्चिम की ओर से भी भारत पहुंच सकता है। इसलिए वह पश्चिम की ओर से भी भारत पहुंच सकता है। वह चौदह सौ बानवे में वेस्ट इंडीज के तट पर पहुंचा। वेस्ट इंडीज का नाम इसी भ्रांति के कारण पड़ा। उसके पीछे स्पेन और पुर्तगाल के नाविक और विजेता भी वहां आते रहे और उन्होंने मध्य और दक्षिणी अमेरिका के बड़े बड़े भागों को अपने कब्जे में कर लिया और अक्सर उन प्रदेशों की पहले वाली बस्तियों को नष्ट कर दिया। तो यहाँ से आपको जो ध्यान रखना है, एक तो ये रखना है, वो ये करना है कि पंद्रहवीं शताब्दी में, पंद्रहवीं शताब्दी में समुद्री मार्ग के खोजने कार्य किया गया, ठीक है। फिर दूसरा वास्को डी गामा क्या था, एक एक पुर्तगाली यात्री था फिर Vasco da Gama, Vasco da Gama चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में कालीकट बंदरगाह पहुंचा था। ठीक है, और इसका स्वागत जो किया था वास्को डी गामा का उस टाइम पे कालीकट बंदरगाह पर स्वागत जमोरिन ने किया था, वहाँ का राजा जमोरिन द्वारा किया गया था, किया गया था। और तीसरा आपको रखना है पुर्तगाल की, पुर्तगाल की राजधानी कहाँ थी? तो थी लिस्बन, लिस्बन। ठीक है, तो इतनी सारी चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है, बाकी यहाँ से कुछ भी आपको करना नहीं है। और ये सब जो रिक्त स्थान है इसको आप करते रहिए। ठीक है, ये सब देख रहे हैं, ये सब सही गलत, ये सब तो बहुत इजी होता है, अच्छे से अगर आप पढ़ेंगे तो भी कर लेंगे। ये सब भी आप देख ही रहे हैं। यहाँ देखिए दिया है, यहाँ पर देखिए कह रहा है कि हम राजराजेश्वर मंदिर के मूर्तिकार का नाम एक शिलालेख से जानते हैं, तो ये तो गलत है ना, क्योंकि हम शिलालेख से थोड़ी ना जानते हैं। कहाँ लिखा हुआ है ये, तो मंदिर के दीवारों पर लिखा था, मंदिर के दीवारों पर उत्कीर्ण है। ठीक है, अभी हमने देखा सौदागर लोग काफिलों में यात्रा करने की बजाय अकेले यात्रा करना अधिक पसंद करते थे। ये तो कॉमन सेंस है, ये गलत है, क्योंकि सौदागर लोग कभी भी उस टाइम पे क्या होता था ना कि लूटपाट ज़्यादा होता था, लूटपाट ज़्यादा, इसलिए सौदागर काफिलों में, काफिलों में यात्रा करना पसंद करते थे। ठीक है, फिर काबुल हाथियों के व्यापार का मुख्य केंद्र था, तो अभी हमने देखा ये भी गलत है, क्योंकि हाथियों का नहीं था, घोड़ों का था ना, घोड़ों का था। ठीक है, तो ये भी गलत है। सूरत बंगाल की खाड़ी पर स्थित एक महत्वपूर्ण व्यापारिक पत्तन था, तो ये बंगाल की खाड़ी पर नहीं था, हमने देखा कैम्बे, ये बंगाल की नहीं था, खंबात की खाड़ी था ना कैम्बे, जिसको कहते थे कैम्बे उस टाइम पे, कैम्बे अर्थात हम्म, खंभात की खाड़ी, ठीक है। तो इस तरीके से देख सकते हैं यहाँ पर गलत हो गया है, बाकी ये सब आप खुद कीजिए। ऐसे धीरे धीरे जब करेंगे ना तो प्रैक्टिस आपका अच्छा हो जाएगा, प्रैक्टिस करना आप सीख जाएंगे कि क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। और, और इसको क्या है कि इसको थोड़ा सा करके आप कर भी सकते थे यहाँ पर लॉजिक लगा करके, लेकिन यहाँ पर देखिए ये सब भरने के लिए तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा, और जब अच्छे से आप पढ़ेंगे तो ये एक चीज़ पढ़ेंगे तो दो चीज़ निकल के सामने आएंगी। फिर यहाँ पर जो ये शब्द हैं इनको देख लेंगे आप। मंदिर नगर किसको कहते हैं, नगरीकरण, विश्वकर्मा, इसमें पांच लोग थे तो उन पांच लोगों का आप नाम लिख लेंगे। वाणिज्यिक केंद्र और ब्लैक टाउन क्या था, तो ये भी हमने देखा कि जो देसी लोग थे उन्हें रहने का स्थान था, देसी जो व्यापारी थे या कह सकते शिल्पकार थे उनके रहने का स्थान था ये, ठीक है। बाकी और एक बार हम देख लेते हैं, ये प्रारंभिक उन्नीसवीं शताब्दी मुंबई नगर की एक सड़क है, तो इसको देखने की जरूरत नहीं है। एक बार देख लेते हैं कुछ छोटा तो नहीं है ना इसमें। ये तो आपको पता ही है क्या होता था ये, तो अच्छे से इसको देख लेंगे एक बार। ये इसके, इसके मतलब जब ये हुंडी दस्तावेज के माध्यम से जितना आप जमा करते थे, इसमें जितना इस पर लिखा होता था उसके अनुरूप आप व्यापार कर सकते थे जा कर के कहीं भी, इसको बस दिखाना पड़ता था आपको इस दस्तावेज को। हाँ, एक फैक्ट यहाँ पर ये है कि विट्ठल मंदिर कहाँ है, विट्ठल मंदिर ये है हम्पी में, ठीक है। एक फैक्ट ये ध्यान देंगे, विट्ठल मंदिर हम्पी में है। बाकी कुछ भी नहीं है अब, ये नहीं है कुछ भी। तो इस तरीके से हमारा ये भी चैप्टर ख़त्म हो गया, ठीक है। बाकी फिर हम मिलेंगे अगले अध्याय को लेकर के वीडियो में। तो इसी के साथ इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।